नेक्स्ट कोस्टन करते हैं पेज नमर्ट 23 का कोस्टन नमर्ट 17 यह है यह सुरी जेए में 2019 का एभी कोस्टन है जेए में का कोस्टन है वीडियो को पॉस्ट किजी और खुद से स्वर्फ करने को कोशिच किजी को इस त्रह से डाइग्राम बना हुआ है सबसे पहले आप आपको देखना कि यह और यह जान प्लेट बना है यहां भी यह और यह प्लेट है तो इसमें ढूंड़ना है कि सिरीज पैरलल है कि सिरीज है या पैरलल तो एक प्लेट से दूसरे प्लेट की तरफ चलेंगे तो बदल रहा है सब यह सब सिरीज होगा एक के बाद दूसरा आ रहा है दूसरा एक बाद तिसरा यह सब सिरीज है य कि आप देखिये कोस्चन में क्या पूछ रहा है कि तो कि रिए इस आप एनर्जी एस्टोर का फर्मूला यहां पर लिखते हैं इनर्जी एस्टोर को यू भी लिखते हैं इसका फर्मूला होता हाफ cv square किसी भी capacitor के अंदर जो energy store है तो आगे हम लोगों पढ़ना है next class में पढ़ेंगे तो energy store का formula का half cv square यहाँ पे इस case में देखें तो c कितना हो चुगा रहता है c0 into k equivalent हो जाता है तो हम यह बोलेंगे energy store का दोनों में ratio चाहिए तो भी कहरा है कि same potential से charge किया गए दोनों में भी तो सेम ही यह दोनों ही case के लिए भी तो सेम है तो यहाँ पे c0 भी क्या है दोनों तो identical है तो c0 भी सेम है main कहाँ पे दिक्कत है k equivalent तो आपको energy का ratio चाहिए तो इसका k equivalent और इसका k equivalent निकलना परेगा तो जो energy का ratio actually में energy का जो ratio है दोनों में यह सब तो cut जाएगा सब तो सेम ही है main रह जाएगा k equivalent पहला case का k equivalent second case का first case का बटा second case का first or second case का तो इसको फिर से समझ लिए जी क्या बोला है question बोल रहा है कि दोनों ही case में energy store का ratio बताइए energy store का फर्मूला होता half cv उसको है और c कितना होता c naught into k times तो हमारा देखिए कि c naught और v यह दोनों के लिए तो c naught सेम है और v भी सेम है question में लिखा हो कि same potential है तो यह दोनों eliminate sorry आपको बताया थे eliminate करने का तरीका कैसे हुआ था तो हम लोग सब का value 111 111 मानते है वन मानेंगे तो answer one यहां भी one ठीक है यानि दोनों one one होगा answer one आना चाहिए तब जब सारा का सारा one मान ले शुरू किजी पहला option में जाए पहला option में जाएंगे तो one one रख लें तो nine by three into one 11 यह भी three यानि one होगा पहला option में one हो रहा है तो second option में one by nine हो रहा है second option में one by nine हो गहा नहीं होगा पहला option में one हो गया था C option में भी नहीं होगा, D option में 9 नीचे है, तो A या D होगा, क्योंकि देख लिए सब को रखकर 11, D option में रखेंगा, दूपर होगा 3, K1 plus K2 plus K3, यानि 3 into, डबल डबल गुना है, तभी भी 11 होगी, यानि 3 into 3, 9 divided by 9, K1, K2, 3, 11 रख लें, तो 9 ही होगा, कट के वाद, यानि option A या option D हो सकता है, ठीक है, अभी यहाँ पर देखें, ठीक है, यहाँ पर देखते हैं हम लोग, यादी 111 डाल दें, तो इसका हम से option आड़ा A या D, यह दोनों में से कुन से चुनना, यह मारा question है, कैसे चुने, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देख अब इस case में थोड़ा सा हम को देख लेना है, कि K1 पलस K2, K3 क्या है, इस parallel में है, तो parallel का होता है, K1 पलस K2, पलस K3 by 3, तीन लगा होगा है, तो K1 पलस, यानि कि यह जो चीज है, E2, E2 इस case का है, second case का, यह चीज यहाँ पर जाएगा, के equivalent इस case का, पहला case का, के equivalent मतलब य यहाँ जाने वाला है, यतना तो clear है, तो यहाँ पर K1 पलस K2 पलस K3 नीचे में होगा, इतना ध्यान रखना है, K1 पलस K2 नीचे में होगा, तो नीचे में कौन सा option A, और option D में से, K1 पलस K2 पलस K3 नीचे में कौन सा है, तो नीचे में option A है, हो गया clear, option A होगा answer, तो पकड में हमारा option a में सिर्फ है ठीक है ठीक है अभी इस question को हम लोग solve करते हैं तरीके से कितना होगा ठीक है आपको तरीका पता चलिया कि जल्दी से question solve करना तो कैसे करेंगे तो इसका इसका k equivalent निकल चुका इसका k equivalent निकलना है तो यह सिरीज में है सबको 111 माल लें सिरीज में है distance तो तरीका इसका क्या है टोटल डिस्टेंस कितना है 3 3 by k equivalent बडावर 1 by k1 plus 1 by k2 plus 1 by k3 यहां से करेंगे तो यह चीज हो जाएगा 3 by k equivalent बडावर LC हम लेंगे k1 k2 k3 तो तीनों से एक हो गया तो दो मिलकर जाएगे यानि k1 k2 k2 k3 k3 k1 यह हो गया इसलिए यहां से k equivalent इतना हो जागा k equivalent निकाल है 3 k1 k2 k3 by k1 k2 plus k2 k3 plus k3 k1 यह चीज हो गया k equivalent यह है दूसरा यह है इस दोनों का ratio कर दें तो यह चीज ऊपर में रहेगा नीचे में तीन रहेगा देखिए इन दोनों का ratio करके यह दोनों गुना में आ जागा तीन ऊपर चला जागा तो 9 k1 k2 k3 हो गया answer इतना बटा इतना क को सिर्फ हो गया answer